Hi guys welcome to my YouTube channel. So आज हम करेंगे Cross-Multiplication Method, chapter number three, pair of linear equation two variables. Cross-Multiplication Method में सबसे पहले क्या होता है, हमें दो इक्वेशन गिवन होती है। एक सपोज कर लेते हैं दो इक्वेशन है, five x plus three y equal to thirty five और दूसरी इक्वेशन है two x plus four y is equal to twenty eight. अगर हमें इस पैटर्न में कोई भी इक्वेशन गिवन होती है ना, तो हमें सबसे पहले इधर ज़ीरो लेना पड़ता है और बाकी सारी चीज़ें इधर लेफ़्ट साइड में, जितनी भी चीज़ें राइट साइड में होती है ना, ये सारी हमें लेफ़्ट साइड में लेकर जानी होती है और यहाँ पर कुछ नहीं होना होता चाहिए, तभी हम इसे सॉल्व कर पाएंगे। Five x plus three y minus thirty five equal to zero, ये हो गई equation one. Two x plus four y minus twenty eight equal to zero, ये हो गई इक्वेशन टू। अब इसके साथ ही हमें फॉर्मूला गिवन होता है। सबसे पहले आप एक बात याद रखो, आपको एक नंबर याद करना पड़ेगा फोर डिजिट का, टू थ्री वन टू। बहुत ज़्यादा काम आएगा ये वाला फॉर्मूला इस क्वेश्चन में। अब देखो आप यहाँ पर क्या क्या है, एक्स है इसके साइड में, इसके यहाँ पे वाई है, इसके बराबर में मान लो वन, वन से मल्टीप्लाई हो रखा है, ठीक है, ये मान लो, और इधर लिखो एक्स वाई वन। अब इस पैटर्न को फॉलो करो। अब इधर टू क्या है, सेकंड नंबर पे क्या है, इधर इधर है थ्री, नीचे है फोर। अब देखो ये टू मतलब है फर्स्ट सेकंड, सेकंड नंबर इस पे आ रहा है तो ये है थ्री, कौन सा होगा, वन टू थ्री, थ्री ये होगा और वन ये और टू ये, ठीक है, ये दोनों इक्वेशन में होगा। अब जैसे फर्स्ट इक्वेशन में सेकंड नंबर पर क्या है, थ्री है, ये हमने इधर लिख लिया थ्री। अब उसके बाद हमने थर्ड नंबर पे क्या है, थर्ड नंबर पे माइनस थर्टी फाइव। अब उसके बाद फर्स्ट नंबर पे क्या है, फर्स्ट इक्वेशन के फाइव है और सेकंड नंबर पे थ्री है, ये लिख लिया फर्स्ट इक्वेशन का। अब सेकंड इक्वेशन का भी सेम लिखेंगे इसके नीचे। इस इक्वेशन में सेकंड नंबर पर क्या है, फोर, फोर को यहाँ लिख लो। अब उसके बाद थर्ड नंबर पे माइनस ट्वेंटी एट और यहाँ फर्स्ट नंबर पे टू और सेकंड नंबर पे फोर। अब इन दोनों को, अब इन सबको आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, इनको आपस में और इनको। अब देखो, अब जो आएगा ना, अब ये इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा three into minus twenty eight. अब बीच में माइनस का साइन आएगा यहाँ पर, minus four into minus thirty five is equal to y upon में minus thirty five multiply by two minus five into minus twenty eight is equal to one upon में फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, थ्री टू ज़ा सिक्स और माइनस तो आना ही था बीच में। अब इसका, इस को सॉल्व करेंगे और इसके साथ कंपेयर करेंगे और इसको भी, इसके हमारी एक्स और वाई की वैल्यू आ जाएंगी। अब करके देख लेते हैं। एक्स अपॉन में एट से twenty four, four two carry, three to ज़ा सिक्स और two eight, minus eighty four plus का आएगा आंसर और वो है one forty is equal to y upon में माइनस सेवेंटी प्लस में फाइव एट ज़ा forty zero four carry five to ज़ा ten four zero equal to one upon में फोर्टीन। सो एक्स अपॉन में six fifty six equal to y upon में seventy equal to one upon में फोर्टीन। अब इसको इसके इक्वल ले लो, एक्स अपॉन में फिफ्टी सिक्स इसके इक्वल है वन अपॉन में फोर्टीन के, फोर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी सिक्स, फोर इधर जाएगा तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई फोर। और इसी तरीके से अगर हम इन दोनों को सॉल्व करेंगे, y अपॉन में seventy equal to one upon में फोर्टीन, फोर्टीन ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी, तो y की वैल्यू आ जाएगी कितनी फाइव। तो इसी के साथ होप करता हूँ कि आप सबको समझ में आ गया होगा। अब स्टार्ट करते हैं page number sixty one example number fifteen से। Page number sixty one example fifteen. So guys start करते हैं एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन से। अब हमें दो इक्वेशन दी हुई है, हमें फाइंड आउट करना है कि किस वैल्यू p की वैल्यू क्या हो कि इस इन दो इक्वेशन का आंसर आए unique solution. Four x plus p y plus eight is equal to zero, two x plus two y plus two equal to zero. और यूनिक सॉल्यूशन में क्या कंडीशन होती है, ए वन अपॉन में a two not equal to b one upon में बी टू।
सो ए ये है, बी ये है, सो फोर अपॉन में टू, पी अपॉन में टू इक्वल नहीं होने चाहिए, तो यहाँ पर आएगा two. So P should not be equal to two, इधर जाए टू टू ज़ा फोर। सो पी की वैल्यू फोर के अलावा कुछ भी होगी तो आंसर हमारा यूनिक सॉल्यूशन आ जाएगा। सो हम लिख सकते हैं for all values of, of P except four will give unique solution. So इसी के साथ हमारा एग्जाम्पल फिफ्टीन यहीं पर ही ख़त्म होता है। अब स्टार्ट करते हैं एग्जाम्पल सिक्सटीन से। एग्जाम्पल सिक्सटीन में किस वैल्यू के की क्या वैल्यू होगी कि इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे इन दो इक्वेशंस के। सो हमें बेसिकली के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है जिसके मैनी सॉल्यूशंस यानी इनफाइनाइट। और ये कब होता है जब ए वन अपॉन में A two equal to B one upon में B two equal to C one upon में सी टू। ठीक है, सो के x plus three Y minus bracket में के minus three equal to zero, twelve x plus के Y minus के इक्वल टू ज़ीरो। सो अपॉन में बी की फॉर्म में लिख लेते हैं। अब ए वन है के, अपॉन में आएगा twelve equal to three upon में के equal to minus के plus three directly के माइनस थ्री, के माइनस थ्री आएगा, के माइनस थ्री क्योंकि उसको साइन इंक्लूड नहीं होगा तो अपॉन में या फिर कुछ भी कह लो वो भी तो है दूसरा साइन भी माइनस माइनस, तो इस वजह से भी लिख सकते हो आप। डायरेक्टली के लिख दिया प्लस प्लस हो जाएंगे ना, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा वैसे उससे क्वेश्चन में। अब इन दोनों मल्टीप्लाई करो, अब ये दो इक्वेशन ले लो बस, इसको इधर ले जाओ के स्क्वायर और ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, तो के की वैल्यू क्या आएगी प्लस या माइनस का सिक्स। और अगर हम इन दोनों को लेते हैं तो थ्री के उधर, थ्री इंटू के, थ्री के उस साइड, और इधर आ जाए के स्क्वायर माइनस थ्री के। ठीक है, तो थ्री के को इधर ले आते हैं, तो के square minus six के ज़ीरो इक्वल टू के कॉमन ले लेते हैं, तो के माइनस सिक्स, या तो के की वैल्यू ज़ीरो होगी या फिर के की वैल्यू सिक्स होगी और वो भी प्लस का। सो, हमारा आंसर आएगा के की वैल्यू का, इसकी या तो वैल्यू होगी ज़ीरो या फिर सिक्स, लेकिन जो कोई आंसर सिक्स है वो सेटिस्फाई कर रहा है दोनों कंडीशंस को। तो के की वैल्यू हम मानेंगे सिक्स है, जो दोनों तरफ से कंडीशंस को सेटिस्फाई कर रहा है। सो अब करते हैं example number three point exercise sorry exercise three point five questions. Exercise three point five में हमें बताना है which of the following pairs in in equation दी हुई है हमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में। अब किसके किसके किस इक्वेशन के यूनिक सॉल्यूशन है, किसका किसके नो सॉल्यूशन है या किसके मैनी सॉल्यूशन है। अगर यूनिक सॉल्यूशन होता है तो हमें Cross-Multiplication Method के थ्रू से फाइंड आउट करना है। सो फर्स्ट इक्वेशन है फिर x minus three y minus three equal to zero, दूसरे three x minus nine y minus two equal to zero. अब ले लेते हैं वन अपॉन में three equal to minus three upon में माइनस नाइन, इक्वल हो जाए वन अपॉन में थ्री आ गया, ये माइनस माइनस का प्लस, और ये माइनस थ्री माइनस टू, ये इसके इक्वल तो है नहीं थ्री बाई टू के, क्योंकि one by three equal to one by three not equal to three by two. So इसका है नो सॉल्यूशन, इसका कोई सॉल्यूशन है नहीं, ये पैरेलल लाइंस की कंडीशन सेटिस्फाई करी इसने। उसके बाद सेकंड है two x plus y minus five equal to zero, three x plus two y minus eight equal to zero. अब टू अपॉन में three not equal to one upon में टू, तो इसका क्या यूनिक सोल्यूशन है। तो अब इसके हमें सॉल्यूशंस फाइंड आउट करने पड़ेंगे Cross-Multiplication Method के थ्रू। तो Cross-Multiplication Method में ऐसे ही करना था, सारी जितनी भी राइट हैंड साइड में चीज़ें थी वो सारी लेफ्ट हैंड साइड में ले आए हैं पहले ही, जैसे ये। अब उसके बाद अब आएंगे फॉर्मूला याद है ना, टू थ्री वन टू, ये फॉर्मूला अप्लाई करना है हमें यहाँ, x y one. So second number पे क्या है वन और नीचे टू, उसके बाद three minus five minus eight, उसके बाद वन टू अपॉन में थ्री, नीचे थ्री मतलब, उसके बाद टू वन और टू। हमने क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। सो एक्स अपॉन में माइनस एट, माइनस का साइन तो आएगा ही, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इधर माइनस है ना तो प्लस का ten equal to y upon में फाइव थ्री ज़ा माइनस फिफ्टीन, और यहाँ माइनस का साइन और यहाँ माइनस सिक्सटीन, तो ये प्लस का हो जाएगा, बाद में कर लेंगे इसे। टू टू ज़ा फोर माइनस थ्री वन ज़ा थ्री, सो एक्स अपॉन में यहाँ पर आ जाएगा टू, यहाँ पर वाई प्लस का हो जाएगा तो वाई आ जाएगा वन, वाई अपॉन में वन और यहाँ वन अपॉन में वन। सो वाई की वैल्यू अगर मल्टीप्लाई करोगे तो वाई की वैल्यू आएगी वन और एक्स की वैल्यू आ जाएगी टू।
होप करता हूँ कि सभी का यही आंसर होगा। अब करते हैं start third part first question का। फ़र्स्ट क्वेश्चन का थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में वैल्यू इक्वेशंस गिवन है three x minus five y minus twenty equal to zero, six x minus ten y minus forty is equal to zero. Three upon में सिक्स, ये आ जाए टू, और यहाँ माइनस फाइव अपॉन में minus ten, one by two तो इक्वल हो गया, और ये माइनस ट्वेंटी अपॉन में माइनस फोर्टी, तो ये दोनों प्लस के हो जाएंगे, और ये टू, ये तीनों इक्वल हैं, यानी कि इसके इनफाइनाइट सॉल्यूशन है, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस। अब देखते हैं फोर्थ पार्ट फर्स्ट क्वेश्चन का। इसमें हमें इक्वेशंस गिवन है three x minus three y minus seven equal to zero, three x minus three y minus fifteen equal to zero, one upon में थ्री इक्वल टू, अगर बाद में देखूँ तो इक्वल टू नहीं है, वन आ गया, ये तो इक्वल नहीं है, तो इसका है यूनिक सॉल्यूशन, क्योंकि one by three not equal to one, so इसका यूनिक सॉल्यूशन, तो हमें इसके वैल्यूज फाइंड आउट करनी पड़ेंगी। हमारा जो फॉर्मूला था वो था two three one two x y one. So second पे क्या है, minus three minus three three minus seven minus fifteen, उसके बाद वन पे गया वन बाय थ्री और टू पे माइनस थ्री माइनस थ्री। अब क्रॉस मल्टीप्लाई होंगे ये चीज़ें। सो एक्स अपॉन में फिफ्टी थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, ये दोनों प्लस के हो जाएंगे तो माइनस का साइन तो फिर भी लगेगा ही, तो seven three twenty one is equal to y upon में माइनस ट्वेंटी वन माइनस, और यहाँ माइनस भी आएगा तो प्लस हो जाएगा, फिफ्टीन से fifteen equal to one upon में माइनस थ्री प्लस नाइन। तो नेक्स्ट पेज पर करते हैं। एक्स अपॉन में forty five minus twenty one था तो आंसर आएगा ट्वेंटी फोर अपॉन में वाई अपॉन में minus twenty one plus six है तो माइनस सिक्स आ गया इधर, is equal to one upon में सिक्स। सो एक्स की तो वैल्यू है फोर और वाई की वैल्यू है माइनस वन। होप करता हूँ कि सभी का यही आंसर आया होगा। और अगर किसी को कोई भी किसी भी तरह का डाउट हो तो वो कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स लिख सकता है, उसके मैं आंसर्स दे दूँगा जल्द से जल्द।
अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू का फ़र्स्ट पार्ट। अब ए और बी की वैल्यू क्या हो कि जो लीनियर इक्वेशन है उसके इनफाइनाइट सॉल्यूशंस हो। इनफाइनाइट सॉल्यूशंस कंडीशन क्या होती है? ए वन अपॉन में b two equal to b one upon में b two is equal to c one upon में सी टू, यानी कि तीनों इक्वल होते हैं अपॉन में रेशियो में इनकी। और हमें फर्स्ट इक्वेशन गिवन है three two x plus three y minus seven is equal to zero, a minus b into में एक्स प्लस में a plus b multiply by y, sorry इसको ब्रैकेट में लेंगे, minus three a plus b minus two is equal to zero. So two upon में ए माइनस बी इक्वल है थ्री अपॉन में ए प्लस बी के इक्वल है, माइनस माइनस का था प्लस हो जाएगा तो इस वजह से डायरेक्टली लिख लिया three a plus b minus two. अब इन दोनों को पहले सॉल्व कर लेते हैं। टू ए उधर ए प्लस बी टू के पास जाएगा तो two a plus two b बन जाएगा, और ये इधर जाएगा तो three a minus three b, और इसे सॉल्व कर लेते हैं। अब ये इधर जाएगा और ये इधर, तो फाइव बी इधर आ जाएगा और उधर ए आ जाएगा। तो एक तो ये इक्वेशन आ गई। अब इन्हें सॉल्व करते हैं तो ये उस साइड जाएगा और ये इस side. So nine a plus three b minus six equal to seven a plus seven b. Seven उस साइड जाएगा तो बचेगा क्या टू ए, और ये उधर जाएगा तो फोर ए प्लस सिक्स, एक सेकेंड बी आएगा शायद से वहाँ बी, हम्म इक्वेशन टू। अब इक्वेशन वन की जो वैल्यू गिवन थी उसे हम इसमें यूज़ करेंगे, use equation one in two. So a की जगह हम फाइव बी लिखेंगे, फाइव बी को मल्टीप्लाई करेंगे टू से, तो इसके बोला है four b plus six, five two ज़ा ten b equal to four b plus six, उधर माइनस हो जाए तो आएगा six b equal to six, तो बी की वैल्यू आ गई वन, और ए को उधर पुट कर, बी की उधर पुट करेंगे तो ए की वैल्यू आएगी फाइव, ए की वैल्यू आई है हमारी फाइव और बी की वैल्यू आई है वन। सो इसके साथ हमारे क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट पार्ट यहीं पर ही कंप्लीट होता है। अब बात देखते हैं सेकंड पार्ट इसका। सेकंड पार्ट, अब के की क्या वैल्यू हो कि इनके बीच में नो सॉल्यूशन आए। नो सॉल्यूशन में कंडीशन होती है ए वन अपॉन में a two equal to b one upon में b two not equal to c one upon में सी टू। सो हमें दो इक्वेशन गिवन है, फर्स्ट वाली है three x plus y minus one equal to zero और दूसरी इक्वेशन है two k minus one into x plus k minus one into में y माइनस ब्रैकेट में two k plus one equal to zero. सबसे पहले लेते हैं ए वन अपॉन में टू, तो थ्री अपॉन में टू के माइनस वन इक्वल होना चाहिए वन अपॉन में के माइनस वन के। ये सॉल्व कर लेते हैं कि ये दोनों इक्वल होने चाहिए और सी की वैल्यू इक्वल नहीं होनी चाहिए, तो ये माइनस माइनस या प्लस हो जाएंगे तो वन अपॉन में टू के प्लस वन हम डायरेक्टली लिख लेते हैं, इसके इक्वल नहीं होना चाहिए। तो three k minus three equal to two k minus one, पहले इसे सॉल्व कर लेते हैं, इधर जाएगा थ्री के माइनस टू के हो जाएगा, थ्री के माइनस टू के, थ्री उधर प्लस का हो जाएगा, थ्री माइनस वन, यहाँ जाएगा के और वहाँ जाएगा टू। अब इधर वैल्यू लगाए देखते हैं क्या आएगी और इधर देख लेते हैं, मैच नहीं होनी चाहिए। के की वैल्यू है वन अपॉन में two minus one not equal to one upon में टू टू सा फोर प्लस वन, तो वन अपॉन में one not equal to one upon में फाइव। सेटिस्फाई हो गई। अब इसमें भी ज़रूर पुट करके देख लेते हैं, यहीं से आए वैसे मैच होनी हो तो जाएगी। थ्री अपॉन में टू टू सा four minus one equal to one upon में टू माइनस आ जाए थ्री अपॉन में three equal to one upon में वन, वन टू थ्री वन। सो के की वैल्यू आई है हमारी टू, तो सेटिस्फाई करिए दोनों कंडीशंस को। सो अब हम करेंगे question number three, exercise three point five five, question number three. अब हमें सब्स्टिट्यूशन मेथड तो आप सभी को पता है, तो आप वो सब खुद ही ट्राई कर लेना। अगर किसी को डाउट होता है उसमें, किसी को क्वेश्चन का आंसर नहीं आता तो वो कमेंट सेक्शन में लिख सकता है, मैं उसकी भी सेपरेट से वीडियो बना दूंगा। सो अब क्वेश्चन नंबर थर्ड को Cross-Multiplication Method के थ्रू करते हैं सॉल्व। Cross-Multiplication Method के थ्रू। सो हमें दो इक्वेशन गिवन है इस क्वेश्चन में, eight x plus five y is equal to nine, three x plus two y is equal to four. तो सबसे पहली चीज़ हमें इसमें करनी होती है, एक बार दोबारा बता रहा हूँ, यहाँ पर जितनी भी चीज़ें राइट हैंड साइड में वो सारी हमें लेफ्ट हैंड साइड में लेकर जानी होती है। So eight x plus five y minus nine equal to zero, three x plus two y minus four equal to zero. दो बातें हो गई। अब देखते हैं एक्स अपॉन वाई वन ये लिख दिया। अब फॉर्मूला था हमारा two three one two, two पर क्या है फाइव और टू, थ्री पर क्या है minus nine minus four, one पे क्या है एट और थ्री, टू पे अगेन क्या है फाइव और टू। हमने क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, एक्स अपॉन में फाइव फोर सा ट्वेंटी और माइनस का साइन था, माइनस लगता है इन दोनों बीच भी, और नाइन टू सा एटीन, माइनस एटीन आ गया, इक्वल होना चाहिए इसके nine three twenty seven, minus twenty seven minus four ज़ा thirty two, minus thirty two.
एट टू ज़ा सिक्सटीन माइनस का साइन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। सो एक्स अपॉन में minus twenty plus eighteen is equal to y upon में minus twenty seven plus thirty two is equal to one upon में वन। अब यहाँ पर वैल्यू बचेगी एक्स अपॉन में minus two equal to y upon में फाइव इक्वल टू वन। अब एक्स का आंसर आएगा, एक्स की वैल्यू आएगी मतलब माइनस टू और वाई की वैल्यू आएगी फाइव। सो इसी के साथ आपका थर्ड क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है। यहाँ पर इसके सारे पेयर जितने थे वो हमने सॉल्व कर दिए लीनियर इक्वेशन के Cross-Multiplication Method के थ्रू। अब फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, हमें सॉल्यूशंस फाइंड आउट करने हैं अगर वो एग्जिस्ट करते हैं तो। सबसे पहले देख लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में इक्वेशन दी हुई है, एक हॉस्टल है वो फिक्स चार्ज और रिमेनिंग डिपॉजिट्स भी चार्ज करता है डेज के लिए। Part of monthly charges, number of days taken the mess. Fix charge को मान लो एक्स, लेट कर लो, ठीक है, और जो पर डे का चार्ज है उसे मान लो वाई, ठीक है। So x plus twenty y equal to thousand, एक तो ये आ गई इक्वेशन। अब इसको इस साइड ले जाते हैं, सॉल्व भी करनी है हमें इक्वेशन, तो पहली साइड चीज़ें लेफ्ट हैंड साइड में ले जाते हैं। इक्वेशन वन आ गई। उसके बाद दूसरी इक्वेशन हम डायरेक्टली लिख ही सकते हैं x plus twenty six y. अब मैं डायरेक्टली लेफ्ट हैंड साइड पे लिख रहा हूँ सारी चीज़ें, प्लस इक्वल टू ज़ीरो। अब फिक्स चार्ज और कॉस्ट ऑफ पर डे हम फाइंड आउट करनी है। सो एक्स वाई वन और formula two three one two, two पर क्या है ट्वेंटी और ट्वेंटी सिक्स, वन पर ओ सॉरी थ्री पर थाउजेंड माइनस का यहाँ minus one thousand one hundred eighty, one पर one one twenty twenty six, cross multiply करेंगे इसे। सो एक्स अपॉन में डबल ज़ीरो, यहाँ पर प्लस हो जाएगा क्योंकि एक साइन माइनस का आता ही है, two six triple zero equal to y upon में minus thousand plus twenty six minus twenty. So यहाँ पर आएगा सिक्स, यहाँ पर कितना बचेगा, यहाँ पर बचेगा वन एट्टी और यहाँ पर कितना बचेगा सो एक्स की वैल्यू आएगी चार सौ और वाई की वैल्यू आएगी थर्टी। सो इसी के साथ हमारा फ़र्स्ट पार्ट फोर्थ क्वेश्चन का यहीं पर ही सॉल्व होता है। एक्स की वैल्यू आई फोर हंड्रेड और वाई की वैल्यू आई है थर्टी, यानी फिक्स चार्ज फोर हंड्रेड और जो पर डे का चार्ज है वो है थर्टी रुपीज़। अब करते हैं इसका फोर्थ पार्ट, सेकंड पार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर का। अब इसमें दिया हुआ है, सबसे पहले न्यूमरेटर को मान लेते हैं, न्यूमरेटर को मानते हैं एक्स और डिनोमिनेटर को मानते हैं वाई। हमारी फ्रैक्शन हो गई। अब कोई भी इक्वेशन है उसमें अगर न्यूमरेटर में से हमने वन माइनस करा है तो वन बाय थ्री हो गया, ठीक है। अब इसे सॉल्व कर लेते हैं पहले थ्री को इधर, three x minus three equal to y, y भी साइड है three x minus y minus three equal to zero, equation one हो गई। उसके बाद दूसरी इक्वेशन है कि एक्स अपॉन में वाई में अगर जब भी हम एट ऐड करते हैं डिनोमिनेटर में, हमारी फ्रैक्शन बन जाती है one by four, तो four x equal to eight plus y, four x minus y minus eight equal to zero, ये आ गई सेकेंड इक्वेशन। सो इसी के साथ अब देखेंगे हम, अब हम Cross-Multiplication Method के थ्रू दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके इसकी फ्रैक्शन फाइंड आउट करेंगे। So x y one, formula था two three one two, second पर क्या है minus one minus one, third पर minus three minus eight, one पर थ्री और फोर और वन सेकंड पर माइनस वन माइनस वन, इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। एक्स अपॉन में माइनस माइनस प्लस हो जाए तो एट, अब यहाँ प्लस हो जाए लेकिन साइन बीच में माइनस का आता ही है यहाँ पर, वाई अपॉन में माइनस ट्वेल्व प्लस का twenty four equal to one upon में माइनस थ्री प्लस फोर, तो यहाँ पर तो आ गया वन, यहाँ पर आ गया ट्वेल्व प्लस का, और यहाँ पर एक्स आ गया फाइव। सो एक्स की वैल्यू है फाइव और वाई की वैल्यू है ट्वेल्व, तो जो हमारे पास फ्रैक्शन थी वो थी फाइव बाय ट्वेल्व। सॉल्व करते हैं थर्ड पार्ट। इस क्वेश्चन में गिवन है यश ने आंसर करे राइट, अगर वो राइट आंसर को, अगर उसने जो सही जवाब दिया है राइट आंसर दिया है तो उसे थ्री मार्क्स मिलेंगे, और अगर उसने रॉन्ग दिया है तो उसके माइनस वन मार्क हो जाए रॉन्ग के लिए। तो अब हमें राइट आंसर्स उसके कितने हैं, उसे मान लेते हैं एक्स और रॉन्ग कितने हैं उन्हें मान लेते हैं वाई। ठीक है, अब टोटल यश ने स्कोर करे forty marks, getting three marks, three marks मिले सही के लिए और माइनस वन हुआ है रॉन्ग आंसर के लिए। अगर हैड फोर मार्क्स अवॉर्डेड, अगर सही नंबर के लिए फोर दिए जाते और माइनस कर लिए जाते रॉन्ग के लिए, माइनस टू हो जाते अगर गलत के लिए, तो उसे मिलते फोर्टी, ओ सॉरी फिफ्टी, फिफ्टी मिलते और यहाँ पर उसे मिले कितने, फोर्टी मार्क्स। तो अब इसे हम करेक्ट कर लेते हैं। अब करेक्ट वाले को हमने माना x, so three x minus one y is equal to forty, three x one y minus forty को साइड ले आते हैं। ये आ गया हमारी फर्स्ट इक्वेशन। और सेकंड इक्वेशन है four x minus two y is equal to fifty, four x minus two y minus fifty is equal to zero. So हमें फाइंड आउट करना है कितने क्वेश्चन हैं वहाँ पर। Cross-Multiplication Method को यूज़ करते हैं। एक्स वाई वन फॉर्मूला था हमारा two three one two, second पर क्या है माइनस वन माइनस टू, उसके बाद है minus forty minus fifty, third पर अब फर्स्ट पर है थ्री बाई फोर, थ्री और फोर, minus one minus two, cross multiply करा एक्स अपॉन में यहाँ माइनस प्लस आएगा और यहाँ पर ये दोनों प्लस हो जाए लेकिन माइनस आएगा साइन, सो वाई अपॉन में माइनस वन सिक्सटी, यहाँ प्लस का one fifty is equal to one upon में माइनस सिक्स प्लस फोर, तो यहाँ पर वन अपॉन में माइनस टू, वाई अपॉन में minus ten is equal to x upon में माइनस थर्टी। सो एक्स की वैल्यू आएगी फिफ्टीन और वाई की वैल्यू आ जाएगी फाइव। सो टोटल क्वेश्चंस जितने भी थे उसने फिफ्टीन सही जवाब दिए और फाइव रॉन्ग, यानी कि टोटल क्वेश्चंस थे पूरे पेपर में ट्वेंटी। सो हमारा आंसर है ट्वेंटी, क्योंकि हमें total number of questions find out करने थे। उसने फिफ्टीन सही जवाब दिए और फाइव उसके रॉन्ग हो गए, तो टोटल क्वेश्चंस ट्वेंटी थी। सो अब करते हैं फोर्थ पार्ट। सो हमें ये दिया हुआ है, एक प्लेस है ए और दूसरी प्लेस है बी, दोनों बीच में डिस्टेंस है हंड्रेड किलोमीटर का। अब एक कार स्टार्ट हो रही है बी पॉइंट से इस तरफ के लिए और दूसरी भी हो रही है इस तरफ के लिए। अगर ये दोनों एक दूसरे की तरफ बढ़ेंगे तो ये दोनों एक घंटे के अंदर मीट करेंगे, और अगर ये इस डायरेक्शन में जाए और ये भी सेम डायरेक्शन में जाएगा तो ये दोनों मीट करेंगे फाइव आवर्स में। सो हमें बेसिकली ये फॉर्मूला याद करना, speed equal to distance upon में टाइम। अब उन दोनों गाड़ियों की स्पीड, ए की स्पीड मान लो, ए कार की स्पीड एक्स और बी कार की स्पीड वाई, ठीक है। So speed equal to distance upon में टाइम होता है फॉर्मूला। सो डिस्टेंस तो फिक्स है, डिस्टेंस कितना है हंड्रेड। अब देखो अगर ये दोनों एक दूसरे की तरफ बढ़ेंगी तो इन दोनों की स्पीड ऐड हो जाएगी, और अगर ओपोज सेम डायरेक्शन में जाएंगी यानी एक ही तरफ जाएंगी तो एक्स माइनस वाई अलग हो जाएगी इस वजह से। सो फर्स्ट इक्वेशन तो एक्स प्लस वाई, तो कितना टाइम ले रहा है एक घंटा। सो ये हमारी इक्वेशन है x plus y minus hundred इधर लिख लो इक्वल टू ज़ीरो। एक तो फर्स्ट इक्वेशन ये हो गई और दूसरी हो गई x minus y equal to hundred. कितना टाइम लग रहा है पाँच घंटे, फाइव डायरेक्टली या तो इसे कट कर दो। So x minus y minus twenty is equal to zero. तो ये आ गया इक्वेशन टू। अब इस क्वेश्चन में कुछ बच्चे सिंपली सॉल्व कर देंगे, लेकिन ये अलाउड नहीं है क्योंकि इस एक्सरसाइज में हमें स्पेसिफिकली गिवन है कि हमें एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को Cross-Multiplication Method के थ्रू करना होगा। सो हम Cross-Multiplication Method को यहाँ फॉलो करेंगे। फॉर्मूला था हमारे पास two three one two, second पर क्या है प्लस वन और नीचे minus one, third minus hundred minus twenty, first पर वन और वन, सेकंड पर वन माइनस वन। अब इन्हें क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, एक्स अपॉन में minus twenty minus hundred is equal to y upon में minus hundred plus twenty is equal to one upon में minus one minus one, so minus one upon में two is equal to one upon में माइनस एट्टी एक्स अपॉन में minus one twenty. So x की स्पीड आएगी, अब ये देखो इधर भी माइनस है और दोनों तरफ माइनस है तो ये प्लस तो होगा, एक्स की वैल्यू प्लस है और वाई की वैल्यू प्लस है। अब एक्स की वैल्यू आई है सिक्सटी, हाफ हो जाएगा इसका और इसका भी हाफ तो आएगा फोर्टी। तो आंसर है सिक्सटी और फोर्टी है कार्स की स्पीड। सो अब करते हैं question fifth part, question number four का फिफ्थ पार्ट। अब सबसे पहले फॉर्मूला क्या होता है किसी भी एरिया ऑफ रेक्टेंगल का। तो area of rectangle is equals to length into breadth होता है। अब इसमें ये दिया हुआ है किसी भी रेक्टेंगल का एरिया नाइन स्क्वायर यूनिट्स कम हो जाएगा अगर उसकी लेंथ को रिड्यूस करते हैं फाइव यूनिट्स और उसकी ब्रेड्थ को करते हैं थ्री यूनिट्स इंक्रीज।
एक तो इक्वेशन ये है और दूसरी इक्वेशन दी हुई है, अगर हम लेंथ को करते हैं इंक्रीज बाय थ्री यूनिट्स और अगर हम ब्रेड्थ को करते हैं इंक्रीज टू यूनिट्स तो जो एरिया है वो सिक्सटी सेवन टाइम्स इंक्रीज होगा। तो अब ये दो इक्वेशन आ गए हमारे पास। अब इन दोनों इक्वेशंस के थ्रू हम इसके डायमेंशन यानी लेंथ और ब्रेड्थ की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। सो एरिया किसके इक्वल होता है? एल बी के। सो एल बी डायरेक्टली हम यहाँ लिख सकते हैं L B minus nine is equal to, अब इन दोनों मल्टीप्लाई करो, L B plus three L minus five B minus fifteen, L B से एल बी कैंसिल, नाइन उस साइड जाएगा, इधर zero, three L minus five B, अब minus fifteen plus nine, zero equal to three L minus five B minus six, equation one आ गई। अब दूसरी इक्वेशन है sixty seven L B is equal to L B plus two L plus three B plus six. अब ये साइड जाएगा तो सिक्सटी सिक्स एल बी आएगा और इधर है two L plus three B plus six. तो हमारे पास इक्वेशन आएगी। अब ज़ीरो को साइड ले जाते हैं, मतलब सिक्सटी सिक्स एल बी को साइड ले जाते हैं, तो two L plus three B plus six minus sixty six L B, ये आ गया इक्वेशन टू। हम इन सबको right L H S left hand side ले जाना था ना, तो इनके साइंस को अपोजिट कर दो, दूसरी साइड ले जाते हैं, ठीक है। Minus three L plus five B plus six is equal to zero, इस इक्वेशन को यूज़ करेंगे एक तो, और दूसरी इक्वेशन है minus two L minus three B minus six plus sixty six L B equal to zero. So अब हमारे पास जो फॉर्मूला था वो था टू थ्री वन टू, यही था। अब इसके साथ हम अप्लाई करेंगे x अपॉन में sorry X Y one. So two पे क्या आएगा, टू पे है फाइव और माइनस थ्री। अब थर्ड जगह क्या है सिक्स और Minus six plus sixty six L B. अब फ़र्स्ट जगह है माइनस थ्री माइनस टू, उसके बाद है फाइव माइनस थ्री। अब इसे सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पर एक, यहाँ पर ऐड होना है सिक्सटी सेवन प्लस ए, ठीक है। सो इसको हम एक और बार देख लेते sixty seven plus L B, so L B से एल बी कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर सिक्सटी सिक्स आएगा सिर्फ, और सिक्सटी सिक्स आएगा सिर्फ तो माइनस सिक्सटी आ जाएगा यहाँ पर। यहाँ लिख देंगे minus sixty seven, sixty seven भी नहीं सिक्सटी वन, ठीक है, क्योंकि वो कट हो जाएगा इस वजह से सिक्सटी वन आएगा यहाँ पर। सो अब हम इसे सॉल्व करेंगे एक्स अपॉन में माइनस फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सिक्स ज़ा thirty plus six is eighteen equal to Y upon में minus twelve minus three one ज़ा three six eighteen is equal to one upon में थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस टेन, तो यहाँ जाएगा one upon nineteen is equal to Y upon में माइनस का साइन रहेगा यहाँ पर five ninety five X upon में माइनस का साइन आएगा यहाँ पर। एक काम करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन को दोबारा एक बार इसकी जो सॉल्व है ना इसको दोबारा करते हैं इतना सा पार्ट, ठीक है। हमारे पास इक्वेशन थी three L minus five B minus six, इसी को ले लेते हैं क्योंकि वहाँ पर जो हमने करा ना साइड चेंज उससे ज़्यादा ही कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहा है। सो इक्वेशन हमारे पास ये थी और दूसरी इक्वेशन है two L plus three B minus sixty one, ठीक है। So X Y one formula था टू थ्री वन टू, ये फॉर्मूला था। अब सेम जगह पर क्या है माइनस फाइव, नीचे थ्री आ जाएगा। उसके बाद थर्ड जगह क्या है माइनस सिक्स और यहाँ minus sixty one, okay. So first जगह क्या है थ्री और टू, अब सेकंड जगह क्या है माइनस फाइव और थ्री। अब इन्हें क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे अगर, सो एक्स अपॉन में प्लस है दोनों, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, यहाँ प्लस का साइन आ जाएगा, सिक्स थ्री ज़ा eighteen is equal to Y upon में माइनस ट्वेल्व और यहाँ प्लस का थ्री वन ज़ा थ्री, सिक्स थ्री eighteen is equal to one upon में थ्री सिक्स ज़ा नाइन और प्लस फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, और सॉरी फाइव टू ज़ा टेन।
सो वन अपॉन में nineteen is equal to y upon में वन और यहाँ पे सेवनटीन और यहाँ पर आ जाएगा थ्री हंड्रेड ट्वेंटी थ्री। सो अगर हम इसे अब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आएगा nineteen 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 thirteen one three three seven six three three six carry, तो यहाँ पर आ जाएगा सेवनटीन और यहाँ पर आ जाएगा नाइन। सो एक्स की वैल्यू आएगी सेवनटीन और वाई की वैल्यू आएगी हमारी नाइन। होप करता हूँ कि आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर किसी को ज़रा सा भी डाउट हो सो वीडियो को यहाँ से देखना, आपको तो सारा क्वेश्चन तुरंत समझ में आ जाएगा, समझ में आ जाएगा। वैसे क्वेश्चंस इजी था, लेकिन जो इसमें माइनस से जो मेन पॉइंट है ना, इसमें ये है increases by sixty seven square units. तो इसको मल्टीप्लाई मत कर देना, ऐड करना सिर्फ। सो इसी के साथ आज की वीडियो यहीं पर ही एंड होती है हमारी। एक्सरसाइज 3.5 और Cross-Multiplication Method सॉल्व हो गया है। अगर अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर देना। Thank you.